नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हम इस वीडियो में ALGEBRA को स्टार्ट करेंगे भाई। SSC CGL में एडवांस में से जो ये चैप्टर है हमारा ALGEBRA, इसकी वेटेज काफ़ी ठीक ठाक है और भैया सही से यहाँ से क्वेश्चन उठ जाता है। तो ALGEBRA को हम बेसिक से लेके सारा हाई लेवल तक का कवर करेंगे जो हमारे सिलेबस में है, SSC CGL में है। कुछ मेरे जो नोट्स हैं वो अपने गगन सर के हैं, कुछ मेरे जो नोट्स हैं वो जो मैंने सेल्फ स्टडी की है वो है, और जो क्वेश्चन PRACTICE जो हम करेंगे प्रीवियस ईयर के प्री और मेंस के, उसमें क्या है कि जो मैंने क्वेश्चन सेट किए हैं, एक तो सीधी पीडीएफ गगन सर की जो मैंने उठाई है सीधी की सीधी वही है भाई, जो उन्होंने क्वेश्चन कंपाइल कर रखे हैं वो कुछ उन्हीं की बुक्स में से हैं, और कुछ क्वेश्चन हमारे जो राकेश यादव सर की जो बुक है वहाँ से उठाए हुए हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज भाई ALGEBRA। ALGEBRA के ये बेसिक फॉर्मूले हमने स्कूल टाइम में काफ़ी पढ़े हैं, बस भूल जाते हैं, ध्यान नहीं रहता, रिवीजन अच्छे से किया नहीं है, क्वेश्चन अच्छे से PRACTICE की नहीं है, इसलिए सबकी नैया डूबी रहती है भाई। तो देखो भाई, फॉर्मूला पहला है ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर क्या होता है, ए प्लस में बी और ए माइनस में बी, ठीक है जी। ए प्लस में बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ये तो था ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर, होल स्क्वायर क्या होता है ए प्लस बी का, तो वो होता है ए प्लस में बी और ए प्लस में बी, ठीक है, इन दोनों का प्रोडक्ट। और ए प्लस में बी का होल स्क्वायर और क्या होता है ए स्क्वायर, इन दोनों की आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये संख्या आएगी आपके सामने। ए की मल्टीप्लाई ए में करोगे ए स्क्वायर, ए की मल्टीप्लाई बी में करोगे ए बी, फिर बी की मल्टीप्लाई ए, ए इसमें करोगे ए में तो बी ए, तो ए बी और बी ए मिलके क्या बन जाएगा, टू ए बी बन जाएगा, और बी की इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो बी स्क्वायर। ए माइनस में बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ये प्लस का था माइनस, माइनस में सिर्फ माइनस टू ए बी, इसमें साइन चेंज हो जाता है minus two A B, A square minus में टू ए बी प्लस में बी स्क्वायर। काफ़ी हम लोग ऐसे भी लिखते हैं ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर माइनस में टू ए बी, ये भी बात ठीक है। उसके बाद फॉर्मूला हमारा ए प्लस में बी का होल स्क्वायर, जो ये वाला फॉर्मूला था भाई हमारा, और ए माइनस में बी का होल स्क्वायर ये वाला फॉर्मूला, इनका हमने कर दिया प्लस। तो प्लस करने के बाद हमारे पास क्या इक्वेशन आई देखो, इनका जब हम प्लस करेंगे तो ए प्लस में बी का होल स्क्वायर प्लस में ए माइनस में बी का होल स्क्वायर किसके बराबर आया, यहाँ पे जब हम प्लस करेंगे तो ये भी प्लस होगा, ये भी प्लस होगा, ये हमारा कट जाएगा। तो यहाँ पे कटने के बाद क्या आएगा भैया, टू ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर, दो कॉमन ले रखा है, ये भी आपने ध्यान रखना है। उसके बाद अगर इन दोनों इक्वेशन के हम माइनस करेंगे तो माइनस करने के बाद रिजल्ट क्या आएगा, ए प्लस में बी माइनस में ए माइनस में बी का होल स्क्वायर, ए प्लस में बी का होल स्क्वायर माइनस में ए माइनस बी का whole square is equal to, यहाँ माइनस करोगे ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये माइनस करोगे ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, यहाँ पे क्या रिजल्ट बचेगा फोर ए बी। अब हम करते हैं इन ही फॉर्मूला पे थोड़े से फॉर्मूला के ऊपर क्वेश्चन PRACTICE। पहला question, what is the product of X प्लस में ए और एक्स प्लस में बी, भाई ये क्या पूछा है, ये पूछा आपने, तो इनकी प्रोडक्ट क्या होगी? मैंने अभी आपको फॉर्मूला दिखाया ये वाला, ए प्लस में बी, ए प्लस में बी, ये यही तो चीज़ है, ए प्लस में बी, ए प्लस में बी, यही तो चीज़ है भाई। ये ए है, ये प्लस में बी, ये ए है, ये प्लस में बी, यही तो मामला है और क्या है। तो इसका फॉर्मूला क्या, क्या रिजल्ट निकलेगा भाई? तो आप इनकी मल्टीप्लाई कर दो, इसकी आप इसमें करोगे, ठीक है, फिर इसमें करोगे, फिर इसमें करोगे, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वेयर, फिर इसमें करोगे प्लस में एक्स बी, फिर इसकी ए की एक्स में करोगे ए एक्स, प्लस में इसकी इसमें करोगे तो ए बी। ठीक है भैया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ से जो जो चीज़ कॉमन निकले उसको कॉमन निकाल लो, ये नहीं एक्स कॉमन आएगा, एक्स कॉमन निकाल लो, तो ये हो जाएगा ए प्लस में बी और ये बच जाएगा ए बी। ये रिजल्ट आएगा जब आप इन दोनों की मल्टीप्लाई करोगे। तो क्या है, एक्स स्क्वेयर प्लस में एक्स ए प्लस में बी और प्लस में बी, ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। उसके बाद है ये क्वेश्चन, सिंप्लीफाई द एक्सप्रेशन. यहाँ पे आपको क्या नज़र आ रहा है, इसको और इसको देखो, छः का स्क्वायर छत्तीस, सात का स्क्वायर उनचास, तो ये ऐसे नहीं लग रहा ए प्लस में बी, ए माइनस में बी और ये ए का स्क्वायर, ठीक है, और इसका और बी का स्क्वायर नहीं लग रहा क्यू का स्क्वायर, तो ये क्या फॉर्मूला नहीं है भाई? ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है? लेकिन यहाँ पे ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर करेंगे, इसका तो फॉर्मूला हमने पढ़ा नहीं। तो आओ कोई बात नहीं, आप एक काम करो, ये जो चीज़ है ना, ये क्या लिखी हुई है हमारी, ये है ये ए, इस क्वेश्चन को देखो आप, ये thirty six P square plus में फोर्टी नाइन, अब ये क्या स्क्वायर है, इसको मान लो ए, इसको मान लो खाली बी, ठीक है, और आप इन दोनों की मल्टीप्लाई करो, इन दोनों की, तो छः का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस पी स्क्वायर प्लस में छः सात छः के बयालीस, माइनस का बयालीस पी क्यू, फिर आ जाएगा सात छः के बयालीस प्लस का सात छः के बयालीस क्यू पी, और सातों सातों उनचास माइनस का उनचास क्यू स्क्वायर, इससे ये कट जाएगा, कटेगा नहीं कटेगा, तो ये हमारा बच जाएगा thirty six P square plus में forty nine Q square dot, इसमें से ये बचेगा थर्टी सिक्स पी स्क्वेयर, ये कट गया, ये कट गया, माइनस का फोर्टी नाइन क्यू स्क्वेयर, और ये क्या है, ये है ए प्लस में बी और ए माइनस में भी बी है कि नहीं है। तो भाई ये किसका फॉर्मूला होता है, अभी मैंने आपको बताया था, ये ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर क्या इसके बराबर होता है, ए प्लस में बी और ए माइनस में बी, तो ये किसके बराबर हो जाएगा, ए स्क्वायर प्लस में, सॉरी ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर। तो ए स्क्वायर ए क्या है हमारा, थर्टी सिक्स का स्क्वायर कितना हो जाएगा भाई, पी का होल स्क्वायर माइनस में बी क्या है? फोर्टी नाइन क्यू स्क्वायर का होल स्क्वायर, ये हमारा रिजल्ट बनेगा। तो ये उसके बाद है ये question, which of, which among the below option can be square root of, square root of this. Okay, तो कैसे करें इसको? इसका स्क्वायर रूट ले ही लो ना, हवाबाजी क्या करनी है, हैं? इसका अगर हम स्क्वायर रूट लेंगे, ले लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक्स स्क्वायर माइनस में फोर्टीन एक्स और ये क्या लिखा हुआ है, बी स्क्वायर है, ये क्या है, ये लिखा हुआ है, ये पूरा फॉर्मूला आपको क्या लग रहा है, ये ऐसे नहीं लिखा हुआ है कुछ, एक्स स्क्वायर माइनस में टू फोर सेवन एक्स और प्लस में सात का स्क्वायर, ये लिखा हुआ है। ये क्या है, ये फॉर्मूला नहीं बन गया हमारा भाई, किसका बन गया फॉर्मूला, ए माइनस में बी का स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर माइनस में टू ए बी प्लस में बी स्क्वायर। ये वही तो चीज़ लिखी हुई है, लिखी हुई है कि नहीं लिखी हुई है? हाँ भाई बिल्कुल लिखी हुई है। तो ये क्या है, ये हमारा, इसका अगर रूट लोगे, ये हमारी क्या लिखी हुई है, ये लिखी हुई है एक्स माइनस में सात का होल स्क्वायर, फिर उसके ऊपर स्क्वायर रूट ये वाला इसने बोला ले लेंगे तो ये कट जाएगा, खाली बचेगा एक्स माइनस में सेवन। एक्स माइनस में सेवन मैं सिर्फ ये एक ही ऑप्शन देखूंगा, इसको सोल्व ही नहीं करूंगा। यहाँ पे एक्स माइनस सेवन है, सीधा सी ऑप्शन टिक करूंगा, बाकी मैं इसको चेक ही नहीं करूंगा। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। इस क्वेश्चन को देखो, इसमें ये हमारा है can be expressed as the square of, किसका स्क्वायर है ये? देखो यहाँ पे नाइन बाई फोर है, नाइन बाई फोर है तो मतलब फ्रैक्शन आएगा, जो भी हमारा ए माइनस में बी होगा या बी प्ल-, ए प्लस में बी होगा। तो ये डी ऑप्शन तो वैसे ही एलिमिनेट हो जाएगा भाई, ये बचेंगे। तो ये किसका स्क्वायर है, देखो मैं लिख देता हूँ four, one four four x square minus में थ्री एक्स प्लस में नाइन बाई फोर, ये किसका स्क्वायर है? तो ये वन फोर्टी फोर, ये आपको क्या लग रहा है, ये ए स्क्वायर, ये माइनस में टू ए बी और ये आपको बी स्क्वायर नहीं लग रहा। यहाँ पे आप कहोगे बारह एक्स का होल स्क्वायर माइनस में टू ए क्या लेंगे हम, बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह एक्स, और ये बी कितना हो जाएगा भाई, ये बी हो जाएगा थ्री और थ्री बाई टू का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे थ्री बाई टू और ये हो जाएगा हमारा थ्री बाई टू का होल स्क्वायर। ये कुछ ऐसी इस फॉर्म में नहीं लग रहा आपको यार, जब स्क्वायर करोगे तो ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर नहीं बन गया यार, होल स्क्वायर बना कि नहीं बना? ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर माइनस में टू ए बी और प्लस में बी स्क्वायर। तो यहाँ पे आप देखो दो से दो कट जाएगा, बारह तीय बारह तीय छत्तीस, छत्तीस एक्स आ जाएगा, हाँ जी आ गया। ये बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस और एक्स का एक्स स्क्वायर प्लस में तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार, यही चीज़ तो ऊपर लिखी हुई है। तो ये किसका स्क्वायर आ गया, ए माइनस में बी का होल स्क्वायर। तो ए क्या है, बारह और बारह एक्स माइनस में बी कितना हो गया हमारा, बी हो गया भाई थ्री बाई टू का होल स्क्वायर। ये हो गया रिजल्ट। अब ये रिजल्ट है हमारे पास, हाँ रिजल्ट तो है, कहाँ है रिजल्ट हमारा, ये ये क्या हुआ, बारह एक्स माइनस में थ्री बाई टू, बारह एक्स माइनस में थ्री बाई टू का स्क्वायर है ये एक्सप्रेशन। तो हमारा सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाए। उसके बाद है भाई ये क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन का सीधा फॉर्मूला मैंने अभी आपको बताया था, कौन सा वाला भाई, four A B, where is four A B, ये वाला। इसमें आपने अगर इन दोनों का सम किया, जब ए प्लस में बी का होल स्क्वायर और ए माइनस में बी का होल स्क्वायर का जब आपने प्लस किया तो ये किसके बराबर आया था, ये फोर ए बी के बराबर आया था। ये कंसेप्ट आपको याद रहता तो आप इसको सेकंडों में कर लेते। ये लिखा हुआ है टू ए बी, ये हमारा ए है, ये हमारा बी है, इसका स्क्वायर है ए प्लस बी का माइनस में ए माइनस में बी का होल स्क्वायर, ये किसके बराबर होता है, फोर ए बी की। यहाँ पे ए कितना है टू, फोर गुना में टू ए और बी कितना है थ्री बी। मल्टीप्लाई करनी है मल्टीप्लाई कर दो, नहीं करनी है आपकी मर्जी। चार दूनी आठ, आठ तीय चौबीस ए बी इस क्वेश्चन का आंसर होगा। सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। फॉर्मूला याद होता सेकंड में क्वेश्चन सोल्व। उसके बाद है भाई ये question, what is the simplify value of, इसकी सिंप्लीफाई वैल्यू बतानी है। ये क्या है, एक तो वन बाई एट को तो आप साइड में रखो, ये क्या लिखा हुआ है ए, और ये है भैया प्लस में बी का होल स्क्वायर माइनस में ए माइनस में बी का होल स्क्वायर, तो ये किसके बराबर होगा भाई, फोर ए बी के बराबर नहीं हो गया ऊपर वाले की तरह, तो ये हो गया फोर ए बी। ए क्या है हमारा यहाँ पे फोर इंटू में ए है हमारा एक्स, बी है हमारा एक बटे Y is equal to one by eight था। अब जो कटे उसको काट दो, चार से चार दूनी आठ, तो ये आ जाएगा भाई एक्स अपॉन में, ये वाई नीचे है तो टू वाई, ये हमारा इसका सॉल्यूशन बनेगा एक्स अपॉन में टू वाई, सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये बेसिक फॉर्मूला ALGEBRA के और ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में आगे बढ़ेंगे। Thank you so much guys. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना।